हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे द Hindu Booster और एक ये सीरीज़ मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। इस सीरीज़ में द Hindu Booster नाम की सीरीज़ में मैं एडिटोरियल पिक करूँगा द हिंदू न्यूज़पेपर के, जो कि बहुत ही रिलीवेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, और उसके मेन आर्टिकल्स और एडिटोरियल आर्टिकल्स हम इसमें डिस्कस करेंगे। और इस डिस्कशन के थ्रू आप इन सारी चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, चाहे वो आरसी हो, चाहे वर्बल एबिलिटी हो, चाहे ग्रामर का सेक्शन हो। देखिए, ये तीन मेन सेक्शन आते हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, वर्बल एबिलिटी और ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स। तो ये तीनों सेक्शन इस इस सेक्शन के थ्रू, इस सीरीज़ के थ्रू आपके बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव, करंट अफेयर्स और रीडिंग स्किल्स, ये भी आपके बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, क्योंकि रीडिंग स्किल यदि आपकी अच्छी है तो cloze test, parajumble, spotting error, इन सारे पार्ट्स को करने में आपको काफ़ी आसानी होगी। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं Supreme Court refuses to stay amendment to S C S T act. ये S C S T act क्या है? देखिए, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब एक्ट, आप सभी लोग जैसा कि जानते होंगे कि इंडिया में बहुत सारी कास्ट हैं और जनरल कास्ट के लोग भी हैं, ओबीसी के लोग भी हैं, एससी एसटी के लोग भी हैं। तो इन सभी कास्ट को गवर्नमेंट ने क्लासीफाई किया हुआ है ग्रुप्स के अंदर। और रिजर्वेशन का जो इशू है वो एक बहुत ही बर्निंग इशू है और उसके ऊपर काफ़ी प्रोटेस्ट होते रहे हैं इंडिया के अंदर। तो इसमें S C S T act actually basically 1989 का एक एक्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989। ये एक ओरिजिनल एक्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, और इस एक्ट में ये प्रावधान है, ये प्रोविज़न है कि S C S T act, S C S T के लोगों के ऊपर कोई भी उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता, कोई भी उनके उनके साथ भेदभाव नहीं कर सकता, कोई भी उनके साथ अत्याचार या एट्रोसिटीज़ नहीं कर सकता। ठीक है, यदि ऐसा ऐसा कोई करता है तो उसको तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई होगी, उस पर कोई ट्रायल नहीं होगा और उसको तुरंत जेल भेजा जाएगा। तो ये तो है एक्चुअली ओरिजिनल, जो ओरिजिनल एक्ट है वो मैंने बताया है आपको। लेकिन सुप्रीम कोर्ट अब क्या बोल रहा है? सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि चूंकि फ्रीडम को काफ़ी टाइम हो चुका है, इंडिया को आज़ादी मिले काफ़ी टाइम हो चुका है, इसलिए इसमें कुछ रिलैक्सेशंस की ज़रूरत है। इसको हम थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हैं। इसको इस तरीके से कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति यदि S C S T community के साथ डिस्क्रिमिनेट करता है, उनको टॉर्चर करता है या एट्रोसिटीज़ में इन्वॉल्व हो, होता है, तो उसकी हम तुरंत गिरफ्तारी नहीं करेंगे, उस पर एक ट्रायल चलाएंगे, उसको सात दिन का हम टाइम देंगे और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि इस पर्सन को जेल भेजा जाना चाहिए या नहीं। लेकिन S C S T community कह रही है कि नहीं, इसको ओरिजिनल फॉर्म में ही रखा जाए। ठीक है, तो अभी जो करेंट गवर्नमेंट है उसने बोला है कि हम इसमें एक अमेंडमेंट करेंगे और इसको ओरिजिनल फॉर्म में ही रखेंगे। तो वो जो अमेंडमेंट है उसको हम बोलते हैं S C S T act 2018। तो अब सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि नहीं, इसको हम एग्जामिन करेंगे और इसमें कुछ चेंजेस हम करेंगे। एस सी एस टी का जो ओरिजिनल एक्ट है उसमें हम कुछ चेंजेस करेंगे, उसको थोड़ा सा और लिबरल बनाएंगे हम और उसमें कुछ चेंजेस करेंगे। तो यही है सारा विवाद, यही है पूरा डिस्प्यूट। तो अब हम पढ़ते हैं यहाँ से, the Supreme Court on Friday refuse to stay the recent amendment to the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocity Act. Prevention of Atrocity Act 1989, ये यहाँ से आपका एक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन भी आपको तैयार हो रहा है। और सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है कि इस अमेंडमेंट को हम आ, आ, लागू नहीं करेंगे और इसको आपको फिर से एग्जामिन करना चाहिए। जो नए अमेंडमेंट हो रहे <clears throat> हो रहे हैं इसमें, उसको आपको फिर से इसमें लागू करना चाहिए। तो यहाँ से इसको देखते हैं, the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocity Amendment Bill 2018 restored the legislative intent of the original act. समझ में आया आपको कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का जो 2018 का जो बिल आया है वो क्या करता है, वो रिस्टोर कर रहा है उसको, उसको जो ओरिजिनल जो कंटेंट है, ओरिजिनल जो एक्ट था उसको वापस लाने की कोशिश कर रहा है। जबकि शेड्यूल कास्ट, जबकि एससी चाहता है इसमें कुछ चेंजेस हो, ठीक है, लेकिन जो 2018 का जो बिल है वो उसमें उसको उसी फॉर्म में रखना चाहता है जिस फॉर्म में वो पहले था। The Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocity Amendment Bill 2018 restore, restore मतलब सेम उसी फॉर्म में वापस लाना किसी चीज को जिस फॉर्म में वो पहले था। Restore the legislative intent, legislative intent, intent यहाँ पर एक नाउन है और इसका मतलब है कि उसका पर्पस क्या था, उसका, उसका गोल क्या था, ठीक है। जब ये इस एक्ट को बनाया गया था तो संसद का जो कि लॉ बनाती है उसका पर्पस क्या था, उसका गोल क्या था। इंटेंट का यहाँ पर मतलब है पर्पस, ये एक नाउन है और इसमें आप डी लगा देंगे, इंटेंड कर देंगे इसको तो ये वर्ब हो जाएगी, ठीक है। तो ये नाउन के फॉर्म में ही यहाँ पर आएगा। और restore the legislative intent of the original act which barred anticipatory bail to a person accused of insulting or hurting a Dalit, ठीक है। तो ओरिजिनल एक्ट में क्या लिखा हुआ है? ओरिजिनल एक्ट में ये लिखा हुआ है कि कोई व्यक्ति यदि दलित की या शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब की इंसल्ट करता है या उसको हर्ट करता है तो उसकी जमानत नहीं होगी, उसको एंटीसिपेटरी बेल नहीं दी जाएगी, उसको तुरंत जेल हो जाएगी। जबकि एससी सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि इसमें कुछ चेंजेस होने चाहिए और उस व्यक्ति को कम से कम सात दिन का टाइम मिलना चाहिए जिसने ये अपराध किया है, जिसने एक दलित व्यक्ति के ऊपर इंसल्ट किया है या हर्ट किया है।
तो इसी के ऊपर अभी जनरल कास्ट के लोगों ने भी प्रोटेस्ट किया था और उससे पहले एस सी एस टी के लोगों ने भी प्रोटेस्ट किया था कि इसमें चेंजेस नहीं होने चाहिए और इसको रियल फॉर्म में, एस सी एस टी का एक्ट का जो रियल फॉर्म है उसी फॉर्म में इसको रिस्टोर किया जाना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ तक हमने समझा। अब हम आगे पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर एक पिटीशन के बारे में बात हो रही है। The petition urge the government to quash the changes, मतलब कुछ पिटीशन दायर हुई है सुप्रीम कोर्ट में और वो गवर्नमेंट से अर्ज कर रही हैं कि इसको रियल फॉर्म में ही रखा जाए, इसमें चेंजेस ना किए जाएं। The amendment were meant to nullify the effect of the March 20 judgment of the court that remove the bar on accused person seeking anticipatory bail. इसका मतलब यही है कि 20 मार्च को एक जजमेंट दिया था सुप्रीम कोर्ट ने और उन्होंने बोला था कि एंटीसिपेटरी बिल उसको दी जा सकती है। ठीक है, जो बार लगा था एंटीसिपेटरी बिल पर वो सुप्रीम कोर्ट ने हटाने की कोशिश की कि बार हम हटा देते हैं एंटीसिपेटरी बिल पर से और उसको बेल दिया जाएगा, जमानत उसको दी जाएगी एक व्यक्ति को जिसने जिसने दलित के ऊपर कोई अत्याचार किया है। लेकिन S C S T community चाहती है कि उसको सात दिन का टाइम नहीं दिया जाए और रूल्स जैसे पहले स्ट्रिक्ट थे वैसे ही रहें। कोई व्यक्ति यदि कोई क्राइम करता है, दलित के ऊपर कोई टॉर्चर करता है, तो उसको तुरंत जेल भेजा जाए और उसको एंटीसिपेटरी बिल देने से मना कर दिया जाए। The ruling led to widespread protest and loss of life. जब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हम इसमें कुछ चेंजेस करने की सोच रहे हैं, सात दिन का हम टाइम देंगे जिस व्यक्ति ने अपराध किया है, तो इसी के ऊपर ये सारा प्रोटेस्ट हुआ था एस सी एस टी एक्ट का। ठीक है, admitting the petition challenging the amendment, a bench led by Justice A K Sikri directed the government to reply to the allegations that the amendment were meant to appease the Dalit ahead of the 2019 general election. देखिए इस सेंटेंस का क्या मतलब है। इस सेंटेंस का मतलब ये है कि 2019 में जनरल इलेक्शन होने वाले हैं, आप सभी को पता है। तो गवर्नमेंट इसमें चेंजेज नहीं करना चाहती, गवर्नमेंट चाहती है कि इसको रियल फॉर्म में ही रखा जाए। उसके लिए गवर्नमेंट ने S C S T act 2018 bill लेके आई है गवर्नमेंट, ठीक है, और गवर्नमेंट चाहती है कि इसमें कोई चेंजेज ना किए जाएं और रियल फॉर्म में रखा जाए। तो सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि ये आप तुष्टीकरण की राजनीति कर रहे हो, मतलब S C S T community को आप अपीज या सेटिस्फाई करने की कोशिश कर रहे हो, इसीलिए आप ये बिल लेके आए हो और इसमें कुछ चेंजेज नहीं चाहते हो। जबकि सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि ये जो ओरिजिनल बिल है इसमें चेंज हो और इसमें एंटीसिपेटरी बिल के ऊपर जो बार लगा हुआ है उसको हटाया जाए, जिस व्यक्ति ने अपराध किया है दलित के ऊपर उसको सात दिन का टाइम दिया जाए, उसके ऊपर ट्रायल हो और उसके ट्रायल के बाद फिर डिसीजन हो कि whether this person should be sent to jail और नॉट.
तो ये काफ़ी जस्टिफाइड मूव, जस्टिफाइड मूव है ये, ये सुप्रीम कोर्ट का, ऐसा होना चाहिए। पर्सनली मैं इस बात को मानता हूँ कि ऐसा होना चाहिए। उस व्यक्ति को सात दिन का टाइम मिलना चाहिए और उसके बाद उसके ऊपर ट्रायल होने के बाद एक डिसीजन होना चाहिए, क्योंकि इस, इस पर्टिकुलर रूल का कुछ S C S T community के लोग मिसयूज कर रहे हैं और कर सकते हैं, तो इसलिए सात दिन का टाइम मिलना चाहिए और ये सही है। तो यहाँ पर हमने इस पूरे आर्टिकल को पढ़ा और ये द हिंदू का एक आर्टिकल है। यहाँ पर जो वर्ड मीनिंग्स इसमें आए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। कॉश एक वर्ड होता है जिसका अर्थ होता है रिसेंट, यानी किसी चीज़ को कैंसिल कर देना। जैसे किसी चीज़ को आपने हटा दिया और अब आप उसको क्वैश कर रहे हैं तो मतलब उसको, उसको आप वापस लेके आएंगे। क्वैश का मतलब होता है कैंसिल करना, इसको हम रिसेंट भी बोलते हैं। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं दोनों। अर्ज क्या होता है? अर्ज का मतलब होता है जब हम किसी व्यक्ति से पोलाइटली रिक्वेस्ट करते हैं, that is called अर्ज। ठीक है, ये एक वर्ब है और इसमें डी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर डी हम केवल वर्ब की फॉर्म में ही लगाते हैं। एट्रोसिटीज यानी क्रूएलिटी या अत्याचार, उसको हम बोलते हैं एट्रोसिटी। और शेड्यूल्ड ट्राइब प्रिवेंशन एक्ट ये 1989 का एक एक्ट है और अभी जो बिल आया है उसको हम बोलते हैं S C S T act 2018। ठीक है, और एलिगेशंस, एलिगेशन का मतलब क्या है? आरोप लगाना किसी व्यक्ति को के ऊपर, अपीज करना, उसको सेटिस्फाई करना, या अपीजमेंट इसको हम बोलेंगे सेटिस्फैक्शन, किसी व्यक्ति को सेटिस्फाई करने की कोशिश करना अपने सेल्फिश इंटरेस्ट के लिए, उसको हम बोलते हैं अपीजमेंट। ठीक है, अहेड ऑफ ये एक प्रपोजिशनल फ्रेज है और इसके, इसका मतलब होता है बिफोर। वाइड स्प्रेड का अर्थ होता है जो सब जगह फैला हुआ है। ठीक है, इसको हम रैम्पेंट भी बोलते हैं। रिस्टोर का मतलब वापस लाना, उसको रिस्टोर। इंटेंट ये एक नाउन है, इसका मतलब होता है पर्पज। बार का मतलब होता है प्रिवेंट या रोकना। लेजिस्लेटिव हम किसको बोलते हैं? लॉ मेकिंग जो अथॉरिटी होती है उसको हम बोलते हैं लेजिस्लेचर। जैसे संसद जो होती है वो नियम बनाती है, ठीक है, संसद जो है वो नियम बनाती है। एक एक्चुअली तीन पार्ट होते हैं गवर्नमेंट के, एक होता है लेजिस्लेचर, एक होता है एग्जीक्यूटिव और एक होता है जुडिशरी। तो लेजिस्लेचर कानून को बनाती है, एग्जीक्यूटिव में के अंदर सारे मिनिस्टर्स आते हैं, सारी ब्यूरोक्रेसी आती है, वो उस कानून को इम्प्लीमेंट करते हैं। और जुडिशरी ये देखती है कि जो कानून संसद ने बनाए हैं उनको एग्जीक्यूटिव सही तरीके से इम्प्लीमेंट कर रहा है कि नहीं। ठीक है, तो ये तीन बेसिक पिलर्स होते हैं डेमोक्रेसी के, लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव। और चौथा पिलर यदि कोई आपसे पूछे तो आप बोल सकते हैं कि चौथा पिलर डेमोक्रेसी का जो होता है वो होता है मीडिया। ठीक है, मीडिया एक बहुत ही इंटीग्रल पार्ट होता है किसी भी एक रिपब्लिक का या डेमोक्रेसी का। तो यहाँ पर हमने ये सारे वर्ड्स देखे, quash, urge, atrocity, allegations, appeasement, ahead, wide spread, restored, intent, barred और लेजिस्लेटिव। और इन सभी का मीनिंग यहाँ सामने लिखा हुआ है, मैंने हिंदी में भी इन सभी का मीनिंग बताया है। इस पूरे पैराग्राफ को मैंने वर्ड टू वर्ड पूरा एक्सप्लेन किया है और आई, I hope कि आपको सारे वर्ड और सारे मीनिंग आपको इसमें अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे।
ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर और यहाँ पर आपको क्या करना है। यहाँ पर मैंने कुछ स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस पिक किए हैं इसी आर्टिकल से और इनके थ्रू आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे एक ये सेंटेंस है, the scheduled caste and scheduled tribe prevention of atrocity amendment bill 2018 restored the legislative intent of the original act which barred anticipatory bail to a person accused of insulting or hurting a Dalit. तो इस पूरे सेंटेंस को आप आराम से पढ़ें और इसमें गलती निकालें। यदि आप इसमें गलती निकाल देते हैं तो आपका अवेयरनेस का जो लेवल है और आपकी जो ग्रेस्पिंग पावर है वो काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। ठीक है, तो इस पूरे सेंटेंस को पढ़ें। रिस्टोर्ड यहाँ पर सही है, लेजिस्लेटिव यहाँ पर सही है। लेजिस्लेटिव क्या है? एक एडजेक्टिव है। लेजिस्लेटिव का मतलब हुआ कि लॉ मेकिंग अथॉरिटी। ठीक है, तो इसके साथ आप क्या लगाएंगे? इसके साथ आप एक नाउन लगाएंगे और यहाँ पर क्या लगा हुआ है? यहाँ पर वर्ब लगा हुआ है, इंटेंड। इंटेंट होना चाहिए, इंटेंट, लेजिस्लेटिव इंटेंट मतलब लेजिस्लेटिव पर्पस। लेजिस्लेटिव इंटेंट का मतलब हुआ लेजिस्लेटिव पर्पस। तो इसलिए यहाँ पर इस पार्ट में इसमें गलती है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। लेजिस्लेटिव एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है और लेजिस्लेटिव के बगल में यहाँ पर आपको नाउन लगाना होगा, क्योंकि एडजेक्टिव जो मॉडिफाई करता है वो नाउन को करता है। एडजेक्टिव वर्ब को मॉडिफाई नहीं करता, ये वर्ब फॉर्म है, इसका नाउन फॉर्म होगा इंटेंट। ठीक है, तो ए पार्ट में इसमें आपकी एरर मानी जाएगी। सेकंड सेंटेंस आपके सामने है और इस सेंटेंस को आप पढ़ें और इसका आंसर आप निकालने की कोशिश करें, इसमें क्या गलती हो सकती है। Admitting the petition challenging the amendment, a bench led by justice A K Sikri directed the government to reply to the allegations that the amendment were meant to appease the Dalit ahead the 2019 general election. तो इस वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं और आराम से इसमें आप एरर निकालें कहां पर इसमें एरर है। ठीक है, अब मैं बताता हूं आपको इसकी एरर। देखिए टू के बाद तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी और यहां पर भी देखिए टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी हुई है। यहां पर हम लगाएंगे 2019 जनरल इलेक्शन से पहले। ठीक है, पहले को हम बोलते हैं अहेड ऑफ। तो यहां पर प्रपोजिशनल एक पार्ट यहां पर मिसिंग है आपका। ठीक है, तो इसको हम बोले यहां पर हम लगाएंगे ahead of the 2019 general election. तो इस तरीके से इसमें आपका डी पार्ट में इसमें एरर है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है।
और इसको पढ़ना है और इसमें गलती निकालना है। इसमें देखिए यहाँ पर मैंने इंडिकेट किया हुआ है, इसमें दो गलतियां हैं, दोनों आपको निकालना है। तो I hope आपने ये दोनों गलतियां निकाल ली होंगी। आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं, वीडियो को पॉज कर सकते हैं, उसके बाद दो गलतियां इसमें आपको निकालना है और दोनों गलती आप निकाल देते हैं तो आप निश्चित रूप से एप्रिसिएशन के पात्र होंगे और आपका जो गैस्पिंग पावर है और जो अवेयरनेस का लेवल है वो काफ़ी अच्छा माना जाएगा। अब देखिए verb meant to, meant to के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। नलीफाई का अर्थ होता है किसी चीज़ को कैंसिल करना। Nullify what, nullify what, nullify का अर्थ होता है कैंसिल करना, लेकिन कैंसिल किस चीज़ को करना, वो जो चीज़ होगी वो नाउन के फॉर्म में होगी, ठीक है, क्योंकि व्हाट का जो आंसर आता है वो हमेशा नाउन के फॉर्म में आता है। जैसे you are studying what, I am studying English, ठीक है, तो व्हाट का जो आंसर आएगा हमेशा नाउन के फॉर्म में आएगा। तो यहाँ पर आपको जो वर्ड चाहिए वो क्या होना चाहिए, वो नाउन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये, यहाँ पर ये अफेक्ट क्या है, वर्ब है, तो नाउन क्या होगा, इफेक्ट होगा यहाँ पर। तो एक गलती तो इसमें ये हो गई, और सेकंड गलती क्या होगी इसमें, सेकंड गलती यहाँ पर आप बताइए क्या हो सकती है, और आप थोड़ा सा वीडियो को पॉज करें और उसके बाद देखें कि सेकंड गलती क्या हो सकती है। देखिए पर्सन क्या है, नाउन है, नाउन को मॉडिफाई क्या करता है, एडजेक्टिव। नाउन को मॉडिफाई क्या करता है, एडजेक्टिव। तो इसके बगल में एडजेक्टिव फॉर्म आपको चाहिए, और वर्ब में जब ईडी आप लगा देते हैं तो वो बन जाता है एडजेक्टिव, ठीक है। वर्ब में जब आप ईडी लगा देते हैं, डी लगा देते हैं, तो वो बन जाता है एडजेक्टिव। तो यहां पर आप बोलेंगे the bar on accused person, person who is accused, तो यहां पर आप लगाएंगे D, the person who is accused. तो यहां पर इसमें एक ये गलती है और एक ये गलती है, तो इसमें दो इसमें आपकी एरर्स हैं, ठीक है। अब आप देखिए ये सेंटेंस देखिए, the Supreme Court on Friday refuse to stay the recent amendments for the scheduled caste and scheduled tribes Prevention of Atrocity Act 1989। इसमें क्या गलती है, इसको आप देखें आराम से, वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं। और इसमें गलती है आपका the Supreme Court on Friday refuse to stay the recent amendment, refuse to stay the recent amendment, amendment के बाद हम टू लगाते हैं, फॉर नहीं लगाते। तो यहां पर बी पार्ट में इसमें एरर है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको स्पॉटिंग एरर को सर्च करना है। स्पॉटिंग एरर के जो भी क्वेश्चन हो उनको आपको पार्ट बाई पार्ट एग्जामिन करना है। पहले आपको ए पार्ट देखना है, अगर उसमें कोई गलती नहीं मिलती है तो आगे बढ़ना है। इस तरीके से आपको पार्ट बाई पार्ट एग्जामिन करना होता है। पहले ए को देखें, फिर बी को देखें, फिर सी को देखें, इस तरीके से आपको देखना होता है स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस को। प्रपोजिशन पर खास आपको ध्यान रखना होता है कि कौन से वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन आता है और कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है, ये आपको देखना होता है। कहाँ पर नाउन आएगा, कहाँ पर एडजेक्टिव आएगा, ये आपको देखना होता है। तो ये कुछ बेसिक गाइडलाइंस हैं, इनको आपको फॉलो करना होता है और इनको आप फॉलो करते हैं तो आप एरर आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो क्लास में मैंने इस, इस पर्टिकुलर आर्टिकल को, द हिंदू के आर्टिकल को एक्सप्लेन किया है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा और इसका जो फीडबैक है वो ज़रूर ज़रूर अपने जो, जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें आप मुझे दें और मुझे बताएं कि फर्दर इसको किस तरीके से हम इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.